हेलो फ्रेंज आज मैं आपके लिए रेकिया आई हूँ एक बहुत ही छटपट सा बनने वाला स्नाक जिसमें बहुत कम इंग्रिडियंट्स यूज होते हैं बट टेस्ट बहुत ही बढ़ी आता है चाय का बेस्ट सातीदार ये बन सकता है ये है बेसन वाली मूंग फली जिसमे बहुत ही कम इंग्रिडियंट्स बढ़ते हैं बट खाने में बहुत ही क्रिस्पी और मज़ेदार लगती है जी हां सिर्फ पांच मिनिट में ये क्रिस्पी और चटपटा सा स्नाक रेडी हो जाता है तो चलिए आज बनाते हैं बेसन वाली क्रिस्पी मूंग फली हेलो फ्रे तो फ्रेंट्स आजकी रेसेपी स्टार्ट करते हैं मैंने यहां पे एक कटोरी मूंग फली ली है जिसे हमें थोड़ा सा भूनना है हम इसे ज्यादा नहीं भूनेंगे बस इसका कच्छा पर निकल जाए और यह हलका सा भून जाए तब तक हमें इसे चलाते रहना है पांच मिनिट लग चाएंगे यह देखिए मीडियम फ्लेम पे मैंने इसे फून लिया और ठंडा करके इस बॉल में ट्रांसफर कर लिया है अब इसमें हम कुछ ना इंग्रिडियेंट्स आड़ करेंगे यहां मैंने हाफ कटोरी बेसन लिया है एक कटोरी मूंगफली के लिए हाफ कटोरी बेसन और वन टेबल स्पून चावल का आटा अगर आपके पास चावल का अटा नहीं है तो आप से skip कर सकते हैं बट मैंने इसलिए लिया है ताकि चावल के आटे से crispiness आई half teaspoon हल्दी powder और half teaspoon लाल मिर्च पाउडर मैंने यहां लिया है और इसमें हम डाल लेते हैं स्वादनुसाल नमक बस इसमें हम आड़ कर लेंगे थोड़ा सा तेल वन टेबल स्पून ओईल में यहाँ आड़ कर रही हूँ इंग्रिडियन्स खतम हो गए देखिए कितनी कम चीजों से हमारी चटपटी सी मूंगफली बनके रेडी हो जाएगी पहले तेल के साथ मैं इसे कोट कर लेती हूँ हमारे आटे से मूंगफली को बस मूंगफली को हमें इस बेशन से कोट करना है ताकि हम जिसे फ्राइ करेंगे तो इसका पढ़िया स्वाद आए अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा सा पानी डालके इस मूंगफली को सिर्फ बेशन से कोट करने वाले हैं पानी जादा नहीं डालना है बस थोड़ा सा पानी आप हाथ से भी कर सकते हैं और यह देखिए हमारी मूंगफली कोट हो गई और हमें बस इसे फ्राइ करना है तेल मैंने गरम करने के लिए रख दिया है उससे पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पे नए आए है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि मैं नए नए रेसिपी आपके लिए लेके आओं यहां हमारा ऑईल गरम हो चुका है और हम हमारी मूंगफली फ्राइब कर लेते हैं एक साथ बहुत सारी मूंगफली ना डाले बस थोड़ी थोड़े बैचेस में हम इसे फ्राइब कर लेंगे याद रखे जब हम मूंगफली डाल रहे होंगे तब ऑईल गरम होना चाहिए और जब हम मूंगफली डाल देते हैं तब ऑईल मीडियम लो पे हम इसे फ्राइब कर लेते हैं यह देखिए हमारी मूंगफली कित अब इसे हम टीशू पेपर पे निकाल लेते हैं इस तरह हमें दुसरे बैच में यह मुंगफली फ्राइ कर लेती हूं तो है ना जटपट पढ़ने वाला एक्दम आसान और पिल्कल कम इंडियंट्स वाला स्नैक छोटी सी भूग के लिए यह काफी टेस्टी स्नैक है बस हमें इसी बात का ख्यार रखना है कि जब हम फर्स्ट पैच फ्राइ कर लेंगे तब हमें गैस पढ़ा करना है और जब हम मुंगफली डालते हैं तो गैस मीडियम लोपे करके हम इसे फ्राइ कर रहे हैं कितनी गोल्डन ब्राउन और प्रिस्प लग रही है इस तरह मैंने सारी मुंगफली फ्राइ कर ली इसे थोड़ा और स्पाइसी बनाने के लिए मैं यहां पे हाफ टीस्पून रेट चिली पाउडर लाल मीच का पाउडर डाल रही हूं और हाफ टीस्पून आधा चम्मच म मैंने यहां पे चाट मसाला डाल दिया है यह ऑप्शनल है अगर आप नहीं डालना चाहते तो ना डाले इसे मैं अच्छे से मिला लेती हूं मिक्स करते हुए यह लग रहा है कि काफी क्रिस्पी बनी है तो हमारी मुंगफली खाने के लिए रेडी है और मैंसे सर्व कर देत इसे चाई के साथ सर्व कीजिए तो चाई का मजन दुगना हो जाएगा और आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं और बच्चों को भी यह बहुत पसंद आएगी इसकी क्रिस्पीनेस बच्चों को बहुत ही अच्छी लगेगी तो यहाँ रेडी है हमारा चटपट सा स्नैक जो की बहुत कम इंगिडियन्स से हमने बनाया है और खाने में बहुत ही टेस्टियर चटपटा और मज़ेदार बनाया है तो आप भी इसको ज़रूर ट्राय करें और अगर आपको यह रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें और अपने व्यूस मुझे कमेंट्स द्वारा भेशते रहें यह बहुत ही अच्छा मोटिवेशन है कि मैं आपके लिए अलग-अलग और और नए रेसिपी मैं लाती रहूं तो तब तक अपना ख्याल रखें स्वस्त रहें अ थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग और आप मजुरास फूडी रसूल देखते रहें